हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एपिसोड 7 के शुरुआत में ये सब लोग 100 मीटर स्प्रिंट के कंपटीशन के लिए जा रहे होते हैं। यहाँ पर लड़कियां कह रही होती हैं कि हमें यकीन है कि तुम इसमें भी गोल्ड मेडल जीतोगे, हमने शर्त लगाई थी कि तुम 2 गोल्ड मेडल जीतोगे। हॉनलिन कहता है कि मैंने ग्रुप मैच में इससे ज्यादा अच्छा परफॉर्म किया था, तो फिर तुमने मेरे जीतने की शर्त क्यों नहीं लगाई। कोच वो कहते हैं कि ये लोग जो कर रहे हैं इनको करने दो, अगर तुम जीते तो मैं तुम्हें खुद मसाज दूंगा। यूचक लूना से कहते हैं कि मुझे भी सेम ट्रीटमेंट चाहिए। लूना कहती है कि अगर तुम्हें ये डर नहीं है कि तुम्हारी टांगें फ्रैक्चर हो जाएंगी तो फिर मैं खुद ये काम करूंगी। यूचक ये सुनकर मुस्कुराने लगता है। अब Sports यूनिवर्सिटी की कोच सायोन यूचंग से बात करने की कोशिश कर रही होती है, इतने में यहाँ पर लूना आ जाती है। लूना और सायोन एक दूसरे को जानती होती हैं। लूना सायोन से पूछती है कि तुम्हें यूचंग से क्या चाहिए। सायोन कहती है कि मैं तुम्हारे स्टूडेंट में बहुत इंटरेस्टेड हूँ, अगर ये अपनी Sports चेंज करके स्प्रिंट में आना चाहता है तो फिर ये Sports यूनिवर्सिटी में आ सकता है। ये अपना बिजनेस कार्ड यूचंग को देते हुए कहती है कि तुम तो ये जानते ही होगे कि Sports यूनिवर्सिटी में तुम्हें नैनो यूनिवर्सिटी से ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी और कोचिंग के मामले में मैं तुम्हारी कोच से ज्यादा एक्सपीरियंस्ड हूँ। लूना कहती है कि इस तरह खुलेआम टैलेंटेड स्टूडेंट्स को अपनी तरफ खींचना, ये भी कह ही रही होती है कि सायुन कहती है कि तो मैं स्टूडेंट को सिर्फ नैनो यूनिवर्सिटी के लिए रखना चाहती हूँ, लेकिन मेरा गोल डिफरेंट है, मैं इस स्टूडेंट के फ्यूचर को बेहतर बनाना चाहती हूँ। यूचंग कहता है कि चाहे नैनो यूनिवर्सिटी हो या Sports यूनिवर्सिटी, मेरे लिए ये बात अहमियत नहीं रखती, लेकिन मेरी कोच हमेशा कोच लूना ही रहेंगी। अगर आप इनको Sports यूनिवर्सिटी लाने में कामयाब हो गई तो मैं भी अपनी कोच को फॉलो करूंगा। ये सुनकर लूना बहुत खुश होती है। अब कंपटीशन शुरू होने से पहले वूजी होंगलिन का इंस्ट्रक्शंस दे रहा होता है। लूना नोटिस करती है कि वही लड़का जिसको यूचंग की वजह से चांस नहीं मिला होता, कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने की वजह से बहुत अपसेट दिखाई दे रहा होता है। अब यूचंग जैसे ही शूज पहनता है तो यूचंग को बहुत दर्द होने लगती है। अब यूचंग बड़ी मुश्किल से अपना शूज उतारता है तो ये देखता है कि इसके पाँव से खून निकल रहा है। यूचंग अपने शूज को चेक करता है तो उसके अंदर एक कील होता है। यूचंग ये देखकर यही सोच रहा होता है कि ऐसा कौन कर सकता है। काफी देर हो गई होती तो लूना यूचंग को कॉल करती है क्योंकि सबको रेस के लिए बुलाया जा रहा होता है। यूचंग ये कॉल उठा लेता है और लूना कॉल सुनते ही इसके पास आ जाती है। लूना कहती कि क्या हुआ। यूचंग कहता है कि कुछ भी नहीं, लेकिन मैंने वादे के मुताबिक सबसे पहले आपको बताया है। लूना जैसे इसकी चोट देखती है तो ये यहाँ पर डॉक्टर चेन को बुला लेती है। यूचंग लूना से ये कह रहा होता है कि छोटी सी चोट है, इससे मेरी रेस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब डॉक्टर चेन यूचंग को चेक करने के लिए आ जाते हैं। वो कहने लगते हैं कि इस छोटे से कट की वजह से इसकी रेस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। डॉक्टर के जाने के बाद लूना यूचंग से पूछती कि क्या तुम्हें मालूम है ये किसने किया है। यूचंग कहता है कि अगर मुझे ये मालूम होता तो क्या मैं ये शूज पहनता। यूचंग कहता है कि आप गुस्सा नहीं करें, अगर आप इसी मूड में रहेंगी तो मैं अपनी रेस पर फोकस नहीं कर पाऊंगा।
लूना कहती है कि मैं गुस्सा नहीं हूँ, अब तुम्हें जल्दी से बाहर जाना चाहिए। यूचंग लूना की बात सुनकर मुस्कुरा रहा होता है तो लूना इसको कहती है कि तुम इतना खुश क्यों हो रहे हो? यूचंग इस बात का जवाब नहीं देता और कहता है कि अब मैं बाहर जा रहा हूँ। यूचंग जा रहा होता है लेकिन ये फिर वापस आ जाता है तो लूना कहती है कि अब क्या हुआ? यूचंग कहता है कि मुझे आपसे कुछ इंकरेजमेंट चाहिए। लूना कहती है कि तुम ये कर सकते हो। ये सुनने के बाद यूचंग खुशी खुशी चला जाता है। अब रेस शुरू ही होने वाली होती है। लूना यहाँ पर आकर उसी लड़की से कहती है कि तुम मेरे साथ आओ और यूचंग भी ये देख लेता है। अब लूना इसके साथ साइड पर आ जाती है और उससे कहने लगती है कि क्या तुम्हें मालूम है कि मैं तुमसे क्या बात करने वाली हूँ? तो कहता है कि आप पहले से जानती तो हैं। लूना कहती है कि ये किस किस्म का एटीट्यूड है? लूना कहती है कि जो तुमने किया है उसकी वजह से ना सिर्फ यूचंग को नुकसान पहुंच सकता था बल्कि तुम्हें फ्यूचर में कभी भी कम्पीट करने का मौका नहीं मिलता। तो ये कहने लगता है कि वैसे भी जब तक कोच वू और आप हैं, हम जैसे बैकग्राउंड के लोग कभी भी कम्पीट नहीं कर सकते। लूना कहती है कि मैं इस मसले को ऑफिशियली हैंडल नहीं करूंगी, लेकिन तुम्हें यूचंग से माफी मांगनी होगी। ये हंसते हुए कहता है कि आप मुझसे मजाक कर रही हैं ना? लूना कहती है कि मैं समझ सकती हूँ कि तुम कैसा महसूस कर रहे हो। ये सुनकर ये जज्बाती हो जाता है, कहने लगता है कि अगर आप ये महसूस कर पाती तो मेरे साथ ये सब नहीं होता। आपको क्या लगता है कि यूचंग मेरी वजह से जख्मी हुआ है, लेकिन असल में वो आपकी वजह से हुआ है। आपको तो मालूम भी नहीं कि इस कॉम्पिटिशन के लिए मैं कितने टाइम से प्रिपरेशंस कर रहा था। लूना कहती कि फिर भी ये चीज तुम्हें इस बात की इजाजत नहीं देती कि तुम यूचंग को नुकसान पहुंचाओ। ये कहता है कि अगर मैंने ऐसा किया भी तो क्या? लूना कहती कि मैं तुमसे बहस नहीं करना चाहती, तुम यहाँ से चले जाओ। अब यहाँ से जाने लगता है तो लूना कहती है कि मैं तुम्हें एक वीक का टाइम देती हूँ, तुम फील्ड टीम छोड़कर चले जाओगे। तो ये कहने लगता है कि मैं टीम छोड़कर क्यों जाऊँ, आपने तो मुझे हायर नहीं किया था। लूना कहती है लेकिन तुम्हें टीम छोड़कर जाना ही होगा, इसमें तुम्हारी ही भलाई है और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो फिर तुम फ्यूचर में कहीं पर भी कम्पीट नहीं कर पाओगे। ये कहने लगता है कि यूचंग की फैमिली ने आपको कितने पैसे पे किए हैं जो आप उसको इस हद तक प्रोटेक्ट कर रही हैं? मैं यूनिवर्सिटी में आपके खिलाफ रिपोर्ट करूंगा। लूना कहती है कि मिस्टर वांग बाहर ही हैं, तुम जाकर रिपोर्ट कर सकते हो। अब लूना ये कहकर जाने लगती है तो ये लूना को रोक रहा होता है। लूना इसको पकड़कर इसका हाथ मरोड़ देती है। इतने में यहाँ पर वूजी आ जाता है जो कि लूना को इसको छोड़ने के लिए कहता है। इसके यहाँ से जाने के बाद वूजी लूना से कहता है कि तुमने यूचंग की वजह से लाइन क्रॉस कर दी है। अब जैसे ही रेस शुरू होती है तो लूना भी रेस देखने के लिए बाहर आ जाती है और इस रेस में यूचंग सेकंड पोजीशन पर आता है। लूना यूचंग का रिकॉर्ड देखकर बहुत ही खुश होती है। लूना वूजी से कहती है कि यूचंग ने वाकई में ही 10.77 सेकंड का रिकॉर्ड बना लिया है। ये देखकर वूजी भी काफी खुश होता है। अब मिस्टर वांग लूना से इसी मसले के बारे में बात कर रहे होते हैं, कहने लगते हैं कि वैसे तो होंगवेन को इस हरकत पर यूनिवर्सिटी से निकाला जाएगा, लेकिन मैं उसको एक दूसरा चांस देना चाहता हूँ। अब चूंकि यूचंग विक्टिम है तो तुम उससे पूछ सकती हो कि वो क्या चाहता है। तो लूना कहती है कि वो कुछ नहीं कहेगा, वैसे भी इस बारे में सिर्फ हमें ही मालूम है। अब लूना और वूजी होंगवेन के बारे में बात करते हुए जा रहे होते तो वूजी कहने लगता है कि एक बात होंगवेन सही कहता है कि तुम यूचंग को कुछ ज्यादा ही फेवर्स देती हो। तो लूना कहती है कि वो इतना हार्ड वर्किंग है और अपने आप को प्रूव करने के लिए वो इतनी डिटर्मिनेशन से काम करता है, अगर मैं उसको फेवर देती भी हूँ तो इसमें कोई बुराई नहीं है। वूजी कहने लगता है कि जब उसने गोल्ड मेडल जीता था तब तुम बहुत प्राउड दिखाई दे रही थी, फिर तुम एक छोटे से कट की वजह से इतना परेशान हो गई। क्या तुम वाकई में उसको एक टीम मेंबर की तरह ट्रीट करती हो या फिर तुम उसको पसंद करती हो? लूना इसको मारते हुए कहने लगती है कि तुम इस तरह की बात कैसे कर सकते हो। लूना वूजी से कहते कि मिस्टर वांग ने मुझसे कुछ कहा है। वूजी कहते हैं कि यही कि यूचंग को अपनी स्पोर्ट चेंज कर लेनी चाहिए। लूना कहती कि तुम्हें कैसे मालूम? वूजी कहता है कि मिस्टर वांग ने इसलिए तो उसको 100 मीटर स्प्रिंट में पार्टिसिपेट करने की इजाजत दी थी। अगर हाई जंप की बात की जाए तो उसमें यूचंग लैक करता है, इसलिए इस स्पोर्ट की मदद से यूचंग काफी आगे तक जा सकता है। लूना कहती है कि तुम इस बारे में मत सोचना, मैं तुम्हें कभी भी अपना स्टूडेंट लेकर जाने नहीं दूंगी। लूना जैसे ही घर पर आती है तो यहाँ पर एक इनविटेशन कार्ड पड़ा होता है। लूना इसको पढ़ने लगती है तो यूचंग ने इसको अपनी सेलिब्रेशन पार्टी में इनवाइट किया होता है। लूना ये पढ़कर कहने लगती है कि मेरी हैंड राइटिंग भी इस टॉप स्टूडेंट से बेहतर है। साथ ही यहाँ पर यूचंग बाहर आ जाता कहने लगता है कि आपको कैसे मालूम मैं यहाँ पर हूँ। लूना कहती है कि तुम्हारी हरकतें तुम्हारी हैंड राइटिंग से भी ज्यादा चाइल्डिश हैं। अब यूचंग लूना के साथ अंदर आ जाता है। यूचंग ने लूना से कहा होता है कि यही कुजीन और जगह डिसाइड करेगी। तो लूना इससे पूछने लगती है कि तुम किस किस को इनवाइट करने वाले हो। तो यूचंग कहता है कि टीम मेंबर्स और अपने क्लास फेलोज को। लूना यूचंग से कहती है कि मैं तुम्हें वार्न कर दूं कि टीम में जितने भी लोग हैं वो बहुत ज्यादा खाना खाते हैं, मुझे नहीं लगता कि तुम ये पार्टी अफोर्ड कर पाओगे। तो यूचंग कहता है कि मुझे जो मंथली पॉकेट मनी मिलती है मैंने इस्तेमाल नहीं की, तो मैं ये अफोर्ड कर सकता हूँ। लूना कहती है कि तुम फिर बाद में कैसे सरवाइव करोगे। तो यूचंग कहता है कि मैं अपनी मॉम से और पैसे मांग लूंगा। लूना कहती है कि ये जानने के बाद तो मैं तुम्हें कभी भी ऐसा नहीं करने दूंगी। यूचंग कहता है कि फिर मेरे पास एक और आइडिया है। यूचंग कहता है कि एक छोटे से टाउन में हमारा एक घर है, हम घर पर गेम्स भी खेल सकते हैं और यार्ड में हम बारबेक्यू कर लेंगे। लूना कहती है कि मुझे अब मालूम हुआ कि तुम अमीर नहीं बल्कि बहुत अमीर हो। अब यूचंग सबको अपने घर पर ले आता है। यूचंग की मॉम ने यहाँ पर सारा अरेंजमेंट किया होता है और यहाँ पर यूचंग की मॉम ने इसके बचपन की तस्वीरें भी डिस्प्ले की होती हैं। यूचंग अपनी मॉम से कहता है कि मॉम आप यहाँ पर क्या कर रही हैं, मैंने तो सिर्फ आपको घर को सेट करवाने के लिए कहा था। मॉम कहने लगती है कि तुमने मुझसे इस घर को साफ करवाने के लिए कहा और ये भी कि तुमने अब तक जितने अवार्ड जीते हैं वो भी मैं यहाँ पर ले आऊं। मैं और तुम्हारे डैड समझ गए थे कि तुम कुछ करने की कोशिश कर रहे हो, क्या यहाँ पर कोई लड़की है जिसको तुम इम्प्रेस करना चाहते हो? यूचंग अपनी मॉम से कह भी रहा होता है कि मॉम ऐसी कोई बात नहीं है। इतने में शियोन यहाँ पर यूचंग की मॉम से मिलने के लिए आ जाती है। यूचंग की मॉम शियोन को देखकर कहती है कि ये तो बहुत प्यारी है और लूना से पूछने लगती है कि क्या ये लड़की यूचंग के साथ सही रहेगी। लूना भी हंसते हुए हाँ कह देती है। अब यूचंग अपने फ्रेंड्स के साथ बैठकर जब ड्रिंक कर रहा होता है तो ये लूना को वूजी के साथ हंसते हुए देखता है। यूचंग लूना के पास जाकर कहता है कि क्या आप जेलस हैं? लूना इस बात पर बहुत हैरान होती है। यूचंग कहता है कि मेरी मॉम मुझसे बात करना चाहती लेकिन मैं शियोन को पसंद नहीं करता, इसीलिए आप मजाक में भी ये मत कहेंगे हम कपल हैं। लूना कहती कि क्या तुम ड्रंक हो? तो यूचंग कहते हैं कि हाँ मैंने बहुत ड्रिंक की है। अब यूचंग यहाँ पर लूना की मदद करने लगता है, लेकिन लूना इसको कहती है कि तुम वहाँ पर जाकर बैठ जाओ, मैं खुद ही कर लूंगी। यूचंग लूना से कहता है कि आज आप मुझे अवॉइड कर रही हैं, मैंने ऐसा क्या गलत किया है, या फिर आप अचानक से ही मुझसे नफरत करने लगी हैं। लूना कहती है कि मैं तुमसे नफरत नहीं करती। यूचंग कहता है कि आप करती हैं। लूना कहती है कि शायद मैं बहुत प्रेशर में हूँ क्योंकि तुम्हारी गोल्ड मेडल जीतने के बाद मिस्टर वांग की एक्सपेक्टेशंस भी काफी बढ़ गई हैं हमसे। यूचंग कहते हैं कि आज मैंने अपनी मॉम से मेडल इसलिए मंगवाए थे ताकि मैं वो आपको दिखा सकूं। लूना जब इस मेडल को देखती है तो ये जूनियर स्कूल में यूचंग का हाई जंप का मेडल होता है। यूचंग कहते हैं कि उस टाइम पर मेरी एज सिर्फ नौ साल थी, लेकिन मैंने कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए अपनी एज ज्यादा बताई ताकि मैं कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकूं। मेरे जितने भी ओपोनेंट्स थे वो मुझसे काफी लंबे थे, लेकिन मैं कॉन्फिडेंट था कि मैं ये कंपटीशन जरूर जीतूंगा और एंड में मैं ये कंपटीशन जीत भी गया। ये सुनकर लूना इसकी तारीफ करती है। यूचंग लूना को ये मेडल पहना देता है। लूना कहती है कि तुम ये क्या कर रहे हो? यूचंग कहता है कि ये मेडल मैं तुम्हें दे रहा हूँ। लूना कहती है कि ये तो तुम्हारे लिए बहुत यादगार मेडल है, इसको तुम्हें अपने पास रखना चाहिए। यूचंग कहता है कि इसी वजह से तो मैं इसको आपको दे रहा हूँ। यूचंग कहता है कि फ्यूचर में मैं जिस लेवल पर भी मेडल जीतूंगा वो सारे मेडल्स मैं आपको ही दूंगा। लूना कहती है कि फिर मैं तुम्हारे लिए इनको संभाल के रखूंगी। लूना यूचंग से कहती है कि क्या तुम वाकई में ही नहीं जानना चाहते कि तुम्हारे जूते में कील किसने रखा था? यूचंग कहता है कि नहीं, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये होंगमैन ने किया था। ये सुनकर लूना बहुत हैरान होती है कि इसको कैसे मालूम। यूचंग की मॉम ने भी ये बात सुन ली होती है तो ये यूचंग से पूछने लगती है कि ये तुम लोग क्या बात कर रहे हो, क्या तुम्हें चोट तो नहीं लगी? लूना यूचंग की मॉम को बताने लगी होती है तो यूचंग की मॉम कहती है कि मैं अपने बेटे से पूछ रही हूँ। ये सुनकर लूना को बहुत बुरा लगता है। यूचंग को भी अच्छा नहीं लगता कि इसकी मॉम ने कोच से काफी रूडली बात की है। यूचंग लूना से कहते हैं कि आप चली जाएं, मैं मॉम से खुद ही बात कर लूंगा। जब लूना दूर खड़े होकर यूचंग को अपनी मॉम को समझाते हुए देख रही होती है तो ये उसी से कहने लगती है कि मैं यूचंग की कोच हूँ, तो ये मेरी जिम्मेदारी थी कि मुझे यूचंग की चोट के बारे में उसके पेरेंट्स को पहले ही बता देना चाहिए था। अब लूना रूम में बैठकर जब इस मेडल को देख रही होती है तो इसको वो मोमेंट याद आता है जब यूचंग ने कंपटीशन जीता था। और दूसरी तरफ यूचंग भी यही सोच रहा होता है कि आज लूना का बिहेवियर इसके साथ अजीब क्यों था। इसी मोमेंट पर यह एपिसोड खत्म हो जाती है।